So hello everyone, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम DemandForecasting चैप्टर करेंगे जो कि हमारा ProductionAndOperationManagement जो सब्जेक्ट है उससे थर्ड चैप्टर बनता है। इससे हमें क्या है प्रीवियस ईयर में बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं 5 एंड 15 मार्क्स में, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो आ जाइए कैसे करना है वो हम देखेंगे। तो ये बेसिकली आपको BCom5thSemester का सब्जेक्ट है, ठीक है, तो वो हम करेंगे। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिएगा, बिकॉज और भी सब्जेक्ट्स के हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आंसर्स की सीरीज को स्टार्ट किया है। चैनल पे विजिट कर लीजिएगा, उसमें आपको मिल जाएंगे अपने क्वेश्चंस बहुत सारे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के, ठीक है। और जो टेलीग्राम का लिंक होता है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होता है, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं अपडेट के लिए, क्योंकि कोई भी वीडियो बनती है तो सबसे पहले वहां पे सेंड हो जाती है, ठीक है। तो आज का हमारा जो चैप्टर है वो है DemandForecasting. हमने ऑलरेडी क्वेश्चन आंसर्स किए हैं फर्स्ट और सेकंड चैप्टर के, तो चैनल पे प्लेलिस्ट बनी है और इस वीडियो के नीचे भी क्या है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसका लिंक, तो आप वहां भी जाके देख सकते हैं सारे के सारे, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं DemandForecasting, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन बनता है आपका what do you mean by DemandForecasting. तो सबसे पहले तो यही पूछ लेंगे कि DemandForecasting से आपका क्या मतलब है। तो यहाँ पे आपको ये 5 मार्क्स में पूछा जाता है या फिर 15 मार्क्स में इसके साथ फिर इसके feature, limitations, advantages, disadvantages, methods ये पूछ लिए जाते हैं। तो ये क्वेश्चन तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम कि अगर ये आ जाएगा तो करना कैसे है एग्जाम में, ओके। सो, सबसे पहले इधर बोला गया है कि फॉरकास्ट, फॉरकास्ट का क्या मतलब होता है? तो फॉरकास्ट का मतलब होता है ना प्रिडिक्शन करना या फिर एस्टिमेशन करना। किसके बारे में? फ्यूचर के बारे में, क्योंकि हम फ्यूचर के बारे में ही क्या है प्रिडिक्शन या एस्टिमेशन कर सकते हैं, है ना। तो अगर आप प्रिडिक्ट कर रहे हो, एस्टिमेट कर रहे हो, तो उसी को क्या बोलते हैं फॉरकास्ट। तो यहाँ पे DemandForecasting है, मतलब हम डिमांड को क्या करेंगे, प्रिडिक्ट करेंगे। डिमांड को क्या करेंगे, एस्टिमेट करेंगे किसी प्रोडक्ट और सर्विसेज की कितने होने वाली है फ्यूचर में, ठीक है। तो फॉरकास्टिंग अगर हम बात करें तो फॉरकास्टिंग क्या है, is an operation research technique. तो फॉरकास्टिंग क्या है, एक टेक्निक है। किसकी टेक्निक है? ऑपरेशन रिसर्च की टेक्निक है, ठीक है, जिसमें हम क्या करते हैं, प्लानिंग करते हैं एंड डिसीजन मेकिंग करते हैं। इसमें क्या होता है, ये एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें हम एनालाइज करते हैं और अंडरस्टैंड करते हैं करंट और पास्ट इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे कि फ्यूचर पैटर्न क्या होने वाला है, ठीक है। तो देखो, आप अगर आगे की क्या है फॉरकास्टिंग कर रहे हो किसी भी चीज की, तो आप किस बेसिस पे करोगे, कोई बेस तो होना चाहिए ना। तो बेस क्या होता है हमारा, past information and current information, इन दोनों को क्या है हम एनालाइज करते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं और उसके बेसिस पे फिर आने वाले फ्यूचर का क्या है प्रिडिक्शन या फिर एस्टिमेशन क्या है हम करते हैं। ओके, फ्यूचर पैटर्न क्या है, हम कहीं ना कहीं ट्रेंड एनालिसिस कर लेते हैं, फ्यूचर पैटर्न को क्या है एनालिसिस कर लेते हैं। अच्छा, अब करते कैसे है, तो कुछ साइंटिफिक और सिस्टमेटिक अप्रोचेस हमारे पास होती हैं, ठीक है, तो इसे ही हम बोलते हैं फॉरकास्टिंग। तो ये तो हमने फॉरकास्टिंग की बात की। अब हम देखते हैं DemandForecasting क्या होती है। तो DemandForecasting अगर हम किसी प्रोडक्ट की कर रहे हैं तो ये एक ऐसी टेक्निक है, किस चीज की टेक्निक है, एस्टिमेशन करने की टेक्निक है। किस चीज की एस्टिमेशन कर रहे हैं हम, डिमांड की एस्टिमेशन कर रहे हैं हम, ठीक है।
तो क्या बोला है कि demand forecasting of a product is a technique of estimating its demand. तो हमें किसी प्रोडक्ट की डिमांड को अगर क्या है एस्टिमेट करना है तो उसे ही हम DemandForecasting बोलते हैं, ठीक है। फ्यूचर के लिए हम क्या है इसको एस्टिमेट करते हैं। तो इन अदर वर्ड हम ये बोल सकते हैं कि it refers to the prediction. आप क्या करो, प्रिडिक्शन कर रहे हो क्या कि प्रोबेबल डिमांड कितनी हो सकती है, ठीक है, एक प्रोडक्ट की या फिर एक सर्विस की, ऑन द बेसिस ऑफ क्या बेस लेके, क्या पास्ट में इवेंट हुआ था, कैसा मतलब कि पहले कितनी डिमांड होती थी, उस बेसिस पे फिर क्या है हम आगे की डिमांड को क्या कर सकते हैं, प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि पास्ट इन्फॉर्मेशन हमारे पास कितनी है या फिर अभी एग्जिस्टिंग इन्फॉर्मेशन क्या है, एग्जिस्टिंग ट्रेंड क्या चल रहा है, है ना। तो DemandForecasting can be categorize on the basis of, तो हम DemandForecasting को ना तीन बेसिस पे क्या है कैटेगराइज कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या है लेवल ऑफ Forecasting, जिसमें हम फर्म DemandForecasting कर सकते हैं, इंडस्ट्री की DemandForecasting कर सकते हैं और इकोनॉमी की DemandForecasting कर सकते हैं, ठीक है। फिर बोल रहे टाइम पीरियड के बेसिस पे भी हम कर सकते हैं, like short term demand forecasting कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म DemandForecasting कर सकते हैं। और अगर हम नेचर ऑफ गुड्स के बेसिस पे करें तो कैपिटल और कंज्यूमर गुड्स हो सकते हैं, तो उनके बेसिस में भी क्या है हम डिमांड को फॉरकास्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या बताया कि हम इनको कैटेगराइज भी कर सकते हैं। तो अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन में क्या बोला है कि जो DemandForecasting है ये क्या है, इसमें हम एस्टिमेट करते हैं क्या सेल्स की कितनी हो सकती है एक फ्यूचर पीरियड में, ठीक है। हम इसमें उस बेसिस पे फिर हम मार्केट प्लान्स बनाते हैं, है ना। तो हम क्या कहीं ना कहीं जो भी चीज़ करेंगे ना तो इसी डेटा को लेके क्या है फिर करेंगे। फॉर एग्जांपल हमने DemandForecasting की तो अब जो उसमें से हमें रिजल्ट निकल के आएगा, जो आउटपुट निकल के आएगा, फिर उस बेसिस पे हम अपनी प्राइसिंग पॉलिसीज बनाएंगे, सेल्स स्ट्रेटजीज लगाएंगे, क्या क्या हमें आगे स्ट्रेटजीज लगानी है मार्केट में, वो सारा फिर उस बेसिस पे होता है। एक और डेफिनेशन है यहाँ पे, ये बहुत इजी है कि DemandForecasting क्या एक साइंटिफिक और एनालिटिकल एस्टिमेशन होती है। यहाँ पे आप साइंटिफिक मेथड लगा रहे हो, कुछ तरीके लगा रहे हो, ठीक है, और एक एनालिटिकल एस्टिमेशन होती है डिमांड की किसी प्रोडक्ट या फिर सर्विसेज की एक पर्टिकुलर टाइम में। ये याद रखना कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में की क्या है हम DemandForecasting करते हैं, वो शॉर्ट टर्म हो सकता है, लॉन्ग टर्म हो सकता है। ओके, सो यहाँ पे भी एक और डेफिनेशन लिखी हुई है कि डिमांड एस्टिमेशन या फिर forecasting may be defined as a process of finding values. आप इसमें क्या कर रहे हो, ये एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें आप फाइंड कर रहे हो वैल्यू की कितनी आ, मतलब वैल्यू है किसकी, डिमांड की in future time period. Okay, so ये हमने क्या है मीनिंग पढ़ा, किस किस बेसिस पे उसको कैटेगराइज करते हैं वो पढ़ा और एक डेफिनेशन पढ़ी। तो अगर आपको मीनिंग आएगा तो आपने यही करना है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि what are the different type of DemandForecasting. तो ये क्वेश्चन भी आपको फाइव मार्क्स में आता है कि अलग अलग टाइप के DemandForecasting बताओ, ठीक है। तो तब तक चैनल को subscribe नहीं किया तो कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर देना है और अगर कोई आपका फीडबैक है तो आप कमेंट में लिख सकते हो। Thank you for watching this video.